नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे और आप सबकी तैयारी बहुत अच्छे लेवल की चल रही होगी। दोस्तों बात कर लेते हैं आज UPSSSC के कुछ परिणामों को लेकर और परीक्षाओं को लेकर और जे ए बारह सौ बासठ की टाइपिंग को लेकर। तो अधिक समय वेस्ट ना करते हुए सबसे पहले सीधा मुद्दे की बात कर लेता हूं। तो सबसे पहला पॉइंट है UPSSSC का एक परिणाम हो गया घोषित। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आप देख सकते हैं दोस्तों ये कल 27 जुलाई की ये डेट है कल की। तो कल शाम जो है UPSSSC ने एक परिणाम जारी किया है और वो परिणाम है अनुदेशक भर्ती विज्ञापन संख्या 2 परीक्षा 2022, ठीक है। और जो है ये आप देख सकते हैं, ये परिणाम UPSSSC ने घोषित कर दिया है, ठीक है। और जिसका भी इसमें हुआ है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं UPSSSC के अगले परिणाम को लेकर। जी हाँ दोस्तों, UPSSSC का एक बहुत प्रतीक्षित परिणाम है जेई 2018 और इस परिणाम को लेकर आपको बता दूं, ये जो परिणाम है इस परिणाम पर लगातार पूरा स्पीड में काम जारी है, ठीक है। और ये परिणाम आपको आने वाले 3 से 5 दिनों के अंदर देखने को मिल जाएगा, है ना। यानी कि मैक्सिमम फ्राइडे या उससे पहले पहले आपको जेई 18 का अंतिम परिणाम देखने को मिलने वाला है। और आयोग जो है ना भैया, इस परिणाम को लेकर बहुत तेज़ी से काम कर रहा है और जितना जल्दी हो सकता है इस परिणाम को जारी करने का प्रयास UPSSSC करेगा, ठीक है। मैक्सिमम 5 दिन मान के चलिए आप, और 5 दिनों के अंदर आपका इतना इंतजार जो है वो बिल्कुल समाप्त हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं जे ए बारह सौ बासठ की टाइपिंग को लेकर। इसकी टाइपिंग को लेकर बहुत लंबे समय से बहुत सारे छात्र पूछ रहे हैं कि सर आखिरकार इसकी टाइपिंग UPSSSC कब तक कराएगा, इतना लंबा समय हो चुका है, आखिरकार टाइपिंग कब होगी। तो देखिए, जब तक मेरे पास कोई सॉलिड खबर नहीं होती मैं तब तक वीडियो नहीं बनाता, आप सब जानते हैं। अब इसकी टाइपिंग को लेकर मैंने कल शाम कुछ जानकारी निकालने का प्रयास किया, तो जानकारी इसकी टाइपिंग को लेकर ये मिली है, इसकी टाइपिंग आपकी अगस्त में भी नहीं होगी, ठीक है, ये बिल्कुल कन्फर्म है। अगस्त में भी आप इसकी टाइपिंग की उम्मीद बिल्कुल भी ना लगाएं। इसकी टाइपिंग आपकी होगी सितंबर में, सितंबर के मध्य में आप इसकी टाइपिंग मान के चलें, ठीक है, जो आपको बता दिया बिल्कुल वो एकदम सॉलिड न्यूज़ है। सितंबर के बीच में आप जो है इसकी टाइपिंग हंड्रेड परसेंट मान के चल सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं वन दरोगा भर्ती के फाइनल रिजल्ट का। देखिए इसका जो अंतिम परिणाम है कब तक जारी होगा, तो इसके अंतिम परिणाम को लेकर जानकारी ये मिली है, इसका अंतिम परिणाम आपका अगस्त लास्ट, ठीक है, या सितंबर की शुरुआत में जारी होने की संभावना है। ठीक है, अगस्त लास्ट या सितंबर के स्टार्टिंग में, उससे पहले आप बिल्कुल भी उम्मीद ना लगाएं। ठीक है, कम से कम एक महीना तो आपको मान के चलना है इसके परिणाम में। बाकी अगर जो भी चेंज होगा वो आपको बता दिया जाएगा। फिलहाल जो आज का अपडेट है वो यही है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं वीडियो 2018 के अंतिम परिणाम को लेकर। तो इसका परिणाम आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, अगस्त में 100% जारी हो जाएगा, इससे अधिक लेट होने वाला नहीं है। ठीक है, बात दोस्तों अब कर लेते हैं UPSSSC की परीक्षाओं को लेकर। आखिरकार UPSSSC अपने एग्जाम्स कब से शुरू करेगा, क्योंकि एग्जाम्स को लेकर भी बहुत सारे छात्र बहुत दिनों से सवाल पूछ रहे हैं कि सर आखिरकार UPSSSC की 19 परीक्षाएं पेंडिंग हैं, तो इनकी परीक्षाएं UPSSSC कब शुरू कराएगा। देखिए एक बात तो क्लियर है, जिस दिन कंपनी का चयन हो गया और जिस दिन एग्जाम्स कराने शुरू हो गए तो फिर UPSSSC धड़ाधड़ एक के बाद एक एग्जाम कराएगा, फिर रुकने वाला नहीं है। और ऐसा भी आपको देखने को मिल सकता है कि एक दिन में दो-दो परीक्षाएं कराए, ये भी पॉसिबल है, क्योंकि परीक्षाओं का जो ब्यौरा है ना बहुत लंबे समय से अटका हुआ है और 19 एग्जाम दोस्तों मायने रखते हैं अपने आप में। 19 एग्जाम पेंडिंग है UPSSSC के, तो एक एक दिन में आपको दो-दो परीक्षाएं भी देखने को मिलेंगी। जिन परीक्षाओं में आवेदनों की संख्या कम है वो परीक्षाएं एक दिन में दो-दो भी हो सकती हैं। ठीक है, और एक बार शुरू हो गया मामला फिर भैया रुकने वाला नहीं है। तो शुरू कब होगा, सबसे बड़ा सवाल ये है। तो भैया आप ये मान के चलिए अक्टूबर का महीना, ना तो अगस्त में कोई एग्जाम होने वाला और ना ही सितंबर में कोई एग्जाम होने वाला। अक्टूबर का महीना में आपके एग्जाम जो है UPSSSC के वो शुरू हो जाएंगे। अक्टूबर लास्ट में आप मान के चल सकते हैं। ठीक है, और वीपीओ 1468 की परीक्षा भी UPSSSC की या तो पहली या दूसरी परीक्षा होगी। तो अक्टूबर लास्ट में आपके एग्जाम्स जो हैं वो होना शुरू होने की जो न्यूज़ मिली है वो आज की अपडेट है। ठीक है, और उम्मीद करिए कि अगस्त में जो है आपका एजेंसी का चयन अगस्त लास्ट तक कर लिया जाए। तो दोस्तों ये हो गया आज का वीडियो UPSSSC की इन भर्तियों को लेकर। और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।